गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम class 9 की सामाजिक विज्ञान भूगोल की वर्कशीट नंबर 68 करेंगे। डेट है 18 जनवरी। आज का हमारा टॉपिक है प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी। यह आपकी बुक का चैप्टर नंबर 5 है। इससे पिछली वर्कशीट में भी हमने यही किया था, आज हम उससे आगे करेंगे। सबसे पहले देखते हैं हमारी वर्कशीट में क्या-क्या दिया गया है। हमें पारिस्थितिक तंत्र के बारे में बताया गया है, पारिस्थितिक तंत्र क्या होता है, ठीक है, मनुष्य किस तरीके से पारिस्थितिक तंत्र को नुकसान पहुंचा रहा है, उसमें असंतुलन पैदा कर रहा है, ये सब आज की वर्कशीट में हमें बताया गया है। उसके बाद जीवोम के बारे में बताया गया है, ठीक है, जीवोम क्या होता है, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए इनके बारे में जानना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उसके बाद हमें यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। कितने क्वेश्चन है? कुल 4 क्वेश्चन दिए गए हैं जिनका आंसर हमें लिखना है। तो इम्पोर्टेंट वर्कशीट है, चलिए शुरू करते हैं। पारिस्थितिक तंत्र किसी भी क्षेत्र के पादप तथा प्राणी आपस में तथा अपने भौतिक पर्यावरण में अंतर संबंधित होते हैं। यानी जो कोई भी क्षेत्र होता है उसमें पादप और जितने पादप हैं, जितने प्राणी हैं, वो आपस में तथा अपने जो भौतिक पर्यावरण है यानी चारों तरफ का जो पर्यावरण है उसमें क्रियाशील होते हैं, अंतर संबंधित होते हैं, परस्पर संबंधित होते हैं, ठीक है, यानी एक दूसरे के बिना कुछ भी संभव नहीं है। उसके बाद और एक पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करते हैं, ठीक है, तो यही पारिस्थितिक तंत्र होता है। क्या होता है? यानी कोई एक क्षेत्र, कोई एक निश्चित क्षेत्र जिसमें जो पादप और प्राणी आपस में भी और अपने भौतिक पर्यावरण में भी परस्पर संबंधित होते हैं, ठीक है, वही क्या कहलाता है? पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है। मनुष्य भी इस पारिस्थितिक तंत्र का अविच्छिन्न भाग है, ठीक है, बिल्कुल मनुष्य तो बिल्कुल इसका मुख्य भाग है, ठीक है। मनुष्य वन्य जीवन और वनस्पति को अपने लाभ के लिए प्रयोग करता है। हाँ, क्योंकि मनुष्य बहुत लालची है। मनुष्य जितने वन्य जीवन यानी जीव जंतु होते हैं उनका, जो वनस्पति पेड़ पौधे होते हैं उनका अपने लाभ के लिए प्रयोग करता है, ठीक है। जब हम लाभ के लिए प्रयोग करते हैं तो हमें क्या करते हैं, हम उसका अत्यधिक दोहन करना शुरू कर देते हैं। लाभ क्या होता है? लाभ लालच होता है, है ना। तो इसीलिए मनुष्य अपने लालच के कारण इन संसाधनों का अधिकतम उपयोग करता है। वह वृक्षों को काटकर, जानवरों को मारकर पारिस्थितिक तंत्र में असंतुलन पैदा करता है। परिणाम स्वरूप कुछ प्रजातियों के विलुप्त होने का भय होता है, ठीक है। तो ये तो था सब पारिस्थितिक तंत्र के बारे में। अब पढ़ेंगे हम जीवोम के बारे में। जीवोम क्या होता है? जीवोम एक विशाल पारिस्थितिक तंत्र होता है, ठीक है, एक निश्चित क्षेत्र का एक विशाल पारिस्थितिक तंत्र को हम जीवोम कहते हैं। कैसे? धरातल पर एक विशिष्ट प्रकार की वनस्पति या प्राणी जीवन वाले विशाल पारिस्थितिक तंत्र को जीवोम कहते हैं। किसे? विशिष्ट प्रकार की, ठीक है, एक निश्चित प्रकार की जो वनस्पति होती है या जो जीव जंतु होते हैं उनके विशाल पारिस्थितिक तंत्र को जीवोम कहते हैं। इसका ध्यान रखना है, इसका विशिष्ट प्रकार, ठीक है, ये शब्द बहुत इंपॉर्टेंट है।
उसके बाद हमें दिया गया है, प्रत्येक प्रजाति का पारिस्थितिक तंत्र में योगदान है, अतः उनका संरक्षण अनिवार्य है। मनुष्य द्वारा पादपों एवं जीवों के अत्यधिक उपयोग के कारण पारिस्थितिक तंत्र असंतुलित हो गया है। काफ़ी वन्यजीव प्रजातियाँ संकट में हैं और कुछ लुप्त हो चुकी हैं। पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का मुख्य कारण लालची व्यापारियों का अपने व्यवसाय के लिए अत्यधिक शिकार करना है। रासायनिक और औद्योगिक अपशिष्ट तथा तेजाब जमाव के कारण प्रदूषण, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश, कृषि और निवास के लिए वनों की अंधाधुंध कटाई पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का कारण है। ठीक है, ये सारे कारण हैं पारिस्थितिकी असंतुलन के। उसके बाद हम सभी को अपनी अतिजीविता के लिए प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र के महत्व को समझना चाहिए। यह तब संभव है जब प्राकृतिक पर्यावरण का अंध विनाश तत्काल समाप्त किया जाए। ठीक है, हमें जो इसका विनाश हो रहा है, अत्यधिक विनाश हो रहा है, उसको तत्काल रूप से समाप्त करने की जरूरत है, तभी पारिस्थितिक तंत्र को हम बचा सकते हैं। ठीक है, तो ये आज की वर्कशीट थी। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए गए, चार क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है पारिस्थितिक तंत्र से आप क्या समझते हैं। दूसरा क्वेश्चन है पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का मुख्य कारण क्या है। तीसरा क्वेश्चन है जीवों किस, किसे कहते हैं। चौथा क्वेश्चन है हमारा पारिस्थितिक तंत्र के संतुलन के लिए मनुष्य जाति को क्या प्रयास करने चाहिए, संक्षेप में बताइए। तो हम इनके आंसर एक बार देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है पारिस्थितिक तंत्र से आप क्या समझते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा पारिस्थितिक तंत्र एक ऐसे निश्चित क्षेत्र को कहते हैं जिसमें सभी पादप तथा प्राणी आपस में तथा अपने भौतिक पर्यावरण में अंतर संबंधित होते हैं। ठीक है, या फिर हम दूसरे शब्दों में ऐसे भी कह सकते हैं प्रकृति के जैविक और अजैविक घटकों के परस्पर क्रिया से पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण होता है। ठीक है, आप दोनों में से कोई भी लिख सकते हो, दोनों को भी लिख सकते हो। अगर दोनों को लिखोगे यानी पूरा इस तरीके से क्वेश्चन लिखोगे तो आपको पूरे में से पूरे नंबर मिलेंगे। अगर चार नंबर में आएगा तो पूरे चार नंबर मिलेंगे, अगर तीन नंबर में आएगा तो पूरे तीन नंबर मिलेंगे। आप अगर इस तरीके से पूरा इसको लिखते हो तो। उसके बाद हमारा सेकंड क्वेश्चन है पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का मुख्य कारण क्या है, तो इसका आंसर कुछ इस तरीके से होगा। पारिस्थितिक तंत्र के असंतुलन का मुख्य कारण मनुष्य द्वारा लाभ के लालच में पादपों एवं जीवों का अत्यधिक उपयोग करना, कृषि एवं विकास के लिए वनों की अंधाधुंध कटाई करना तथा लालची व्यापारियों द्वारा अपने व्यवसाय के लिए अत्यधिक शिकार करना है। ठीक है, तो आपको इसी तरीके से इसका आंसर लिखना है, बिल्कुल इन्हीं शब्दों में। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है हमारा, जीवोम किसे कहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा धरातल पर निश्चित जलवायु क्षेत्र के एक विशिष्ट प्रकार की वनस्पतियों और जीव जंतुओं से मिलकर बने विशाल पारिस्थितिक तंत्र को जीवोम कहते हैं। ठीक है, आपको ध्यान रखना जब जीवोम की बात हो रही है तो यहाँ पर एक विशिष्ट प्रकार की, ठीक है, विशिष्ट यानी एक विशिष्ट प्रकार की वनस्पतियों और जीव जंतुओं की बात हो रही है। ठीक है, और अगर हम बात करें पारिस्थितिक तंत्र की, तो पारिस्थितिक तंत्र में क्या था, उसमें सभी जीव जंतु एवं पादप शामिल थे। ठीक है, लेकिन जीवों में क्या है, एक विशिष्ट प्रकार के जीवोम और वनस्पति जो शामिल होती है जीवोम में। तो ये हो जाएगा हमारा थर्ड क्वेश्चन का आंसर, यानी जीवोम को हम इस तरीके से लिखेंगे। एक बार फिर से बता देता हूँ, धरातल पर निश्चित जलवायु क्षेत्र में एक विशिष्ट प्रकार की वनस्पतियों और जीव जंतुओं से मिलकर बने विशाल पारिस्थितिक तंत्र को जीवोम कहते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, पारिस्थितिक तंत्र के संतुलन के लिए मनुष्य जाति को क्या प्रयास करने चाहिए, संक्षेप में लिखिए। हमसे पूछा संतुलन के लिए, तो इसका आंसर कुछ इस तरीके से लिखेंगे। प्रत्येक प्रजाति का पारिस्थितिक तंत्र में योगदान है, अतः मनुष्य जाति पारिस्थितिक तंत्र के संतुलन के लिए निम्नलिखित प्रयास करने चाहिए। मनुष्य जाति को, ठीक है, ये को यहाँ से कट जाएगा और ये यहाँ पर आएगा। क्या क्या कर, क्या क्या प्रयास करने चाहिए? पहला हो जाएगा वनों की अंधाधुंध कटाई पर रोक लगाना चाहिए और वनों को संरक्षित करना चाहिए। वन्य जीवों के शिकार पर पूर्णतः रोक लगाना चाहिए। उर्वरकों एवं रसायनों का सीमित मात्रा में उपयोग करना चाहिए। प्राकृतिक संसाधनों का विवेकपूर्ण उपयोग करना चाहिए। तो ये सारे प्रयास मनुष्य जाति को करने चाहिए पारिस्थितिकी संतुलन को बनाए रखने के लिए। तो आज की वर्कशीट थी जिसमें हमने चार क्वेश्चन किए और अपनी पूरी वर्कशीट को अच्छे से समझा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you, thanks a lot.